Hello friend, welcome to my YouTube channel let's play with stock market. बात करेंगे आज Pharma sector के स्टॉक्स के बारे में, जहां पे कम टाइम फ्रेम पे बड़ा पैसा बनाया जा सकता है। जी हाँ फ्रेंड्स, जिस तरह से बाजार में गिरावट का माहौल है, फिर भी हमें Pharma sector में जो तेज़ी देखने को मिल रही है और उसके पीछे जो रीज़न है वो तो आपको पता ही है कि कोविड का जो न्यू वेरिएंट आया है तो उसमें बाज़ार गिरावट में है, लेकिन Pharma sector तेज़ी में देखने को मिल रहा है। और लास्ट टाइम भी हमने यही देखा था फ्रेंड्स, जब कोविड आया था तब भी लॉकडाउन लगे थे, तब भी Pharma sector में बड़ी तेज़ी थी, लेकिन बाकी सभी स्टॉक्स में गिरावट का माहौल था। तो इस बार भी फ्रेंड्स यही हो सकता है, अगर लॉकडाउन लगे, अगर कुछ बुरा सिचुएशन हुआ फ्रेंड्स, तो Pharma sector ही ऐसा सेक्टर है जहाँ पे बड़ी तेज़ी बन सकती है। तो Pharma sector में भी फ्रेंड्स एक बहुत ही बढ़िया स्टॉक्स मैं आपको सजेस्ट करूंगा, जो कि ऊपरी लेवल से काफ़ी ज़्यादा टूट चुका है, बड़ा करेक्शन भी देखने को मिल चुका है, बढ़िया सपोर्ट लेवल से परफॉर्म भी कर रहा है फ्रेंड्स। तो अच्छा मौका हो सकता है, छोटे एसएल के साथ बड़ा मुनाफा निकाल सकते हैं। तो जिस स्टॉक्स के बारे में मैं बात कर रहा हूँ फ्रेंड्स, वो स्टॉक्स आप लोगों के सामने है। हम बात कर रहे हैं AUROBINDO PHARMA के बारे में, जो कि आपने देखा होगा कि पिछले दो तीन महीने की मैं बात करूँ तो एक हज़ार के आसपास ये स्टॉक्स ट्रेड कर रहा था और वहाँ से हमें बड़ी गिरावट देखने को मिली और रिसेंटली छः सौ पचास रुपये के आसपास का लो भी बनाया था फ्रेंड्स। तो अच्छा करेक्शन आ चुका है और बढ़िया मौका हो सकता है पोजीशन बनाने का और बढ़िया टारगेट भी निकाल सकते हैं। तो चार्ट्स के ऊपर टेक्निकली देखते हैं कि नेक्स्ट क्या पॉसिबल लेवल और टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो के साथ बने रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूलें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आप हमारी प्राइम सर्विस ज्वाइन करना चाहते हैं तो व्हाट्सअप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप इंक्वायरी भी कर सकते हैं। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं AUROBINDO PHARMA का चार्ट मैंने वन वीक के टाइम फ्रेम पे ओपन किया है और यहाँ पे कुछ लाइनें भी ड्रॉ करके रखी है। बड़ी टाइम फ्रेम पे चार्ट्स को अगर हम एनालिसिस करें फ्रेंड्स तो ऊपरी लेवल से हमें बहुत ही बड़ी गिरावट देखने को मिल चुकी है। एक हज़ार के आसपास का न्यू हाई बनाया था, वहाँ से हमें ज़बरदस्त करेक्शन नजर आया और ऑलमोस्ट चालीस परसेंट के आसपास का करेक्शन देखने को मिल चुका है। जो रिसेंटली लो बनाया था वो छः सौ पचास रुपये के आसपास का लो बनाया था फ्रेंड्स। और अगर मैं प्रीवियस ऑल टाइम हाई की बात करूँ तो तकरीबन नौ सौ रुपये के आसपास का प्रीवियस ऑल टाइम हाई था AUROBINDO PHARMA का। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे इतनी बड़ी तेज़ी हमें देखने को मिली इसी लेवल के आसपास है, जहाँ से फिर से एक न्यू ऑल टाइम हाई लगाया। तो फ्रेंड्स अब देखा जाए तो बड़ी गिरावट के बाद कहीं ना कहीं उसी लेवल के आसपास हमें संभलता हुआ AUROBINDO PHARMA नज़र आया था वो फ्राइडे के दिन। अगर मैं वन डे के टाइम फ्रेम में चार्ट्स को ओपन करूँ तो जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, छोटी टाइम फ्रेम पे देखें तो कहीं ना कहीं यहाँ पे बड़ी तेज़ी देखने को मिल रही है पिछले चार ट्रेडिंग सेशन से। और यहाँ पे जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल निकल के आ रहा है वो सात सौ पचास का। तो आप पहला टारगेट सात सौ पचास रुपये का आप डेफिनेटली निकाल सकते हैं। अगर आप पोजीशन बना सकते हैं, फ्रेश पोजीशन भी बना ही सकते हैं फ्रेंड्स डेफिनेटली छः सौ सत्तर।
छः सौ अस्सी रुपये के आसपास और बहुत ही कम टाइम फ्रेम में फ्रेंड्स हो सकता है आपको नेक्स्ट वीक में ही सात सौ पचास रुपये के प्लस के टारगेट देखने को मिल जाए। और अगर आपने एक मंथ भी होल्ड किया तो एक हज़ार या तो फिर नौ सौ रुपये तक के भी आप टारगेट डेफिनेटली निकाल सकते हैं। आपका जो एसएल रहेगा वो छोटा सा एसएल रहेगा, आप चाहें तो 620 का एसएल लगा सकते हैं। जी आप फ्रेंड्स 620 के आसपास का एसएल और पहला टारगेट 750 और दूसरा 900 और 1000 तक के भी टारगेट निकाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स बढ़िया मौका हो सकता है जो कि ऊपरी लेवल से अच्छा करेक्शन आ चुका है। और लास्ट टाइम जो हमें गलती की वो गलती नहीं करना है फ्रेंड्स, हमें पोजीशन बनाना है, वो Pharma स्टॉक्स में ही पोजीशन बनानी चाहिए फ्रेंड्स, जो कि तेज़ी का माहौल वहाँ पे ही है। बाकी सभी स्टॉक सेक्टर में बड़ी गिरावट देखने को मिल रही है, लेकिन Pharma sector ही काफ़ी स्ट्रॉन्ग देखने को मिला है। और फ्रेंड्स अगर कोविड का कोई सिचुएशन ख़राब होता है तो Pharma sector ही है जो अच्छे रिटर्न देंगे। तो फ्रेंड इन लेवल को आउट कर अपना स्टडी कंडक्ट कर अपना फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही किसी भी तरह की कोई पोजीशन बनाइए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूले और चैनल पर नया तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं ऐसे एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you again for watching this video.